गुजरात के वलसाड में एक तेंदवे की जान पर बनाई वलसाड के ओजर गाउं की लोगों का सुबह सुबह एक अंचाही मेहमान से सामना हुआ रोजाना की तरह लोग जब सुबह पानी भरने कुए पर गए तो उसमें एक तेंदवा नज़र आया कुए की गहरे पानी में तेंदवा किसी तरह अपने को जिन्दा रखे हुए था लोगों ने तेंदवे की मदद के लिए लखडी का एक कुणदा कुए में गिरा दिया लखडी का कुणदा तेंदवे के लिए बड़ा मददगार साबित हुआ कुंदे से तेंदुवे को अपनी सांसे बनाये रखने में काफी मदद मिली तेंदुवा थोड़ी देर तैरता और फिर कुंदे पर सिर रख कर थोड़ी सांसे लेता लेकिन कुंदा तेंदुवे का भार संभाल नहीं पाता और पलड जाता तो तेंदुवा फिर पानी में गिर जाता और फिर कुंदे के उपर आ जाता तेंदुवे का जिंदगी और मौत का संगर्ष काफी देर तक चलता रहा जैसे जैसे गाउं में ख़बर फैलती गई लोग कुवे के पास इकठा होते गए गाउं वालों ने पहले खुद तेंदुवे को बचाने की कोशिश की लेकिन उनके लिए तेंदुवे को सुरक्षित कुवे से बाहर निकालना मुम्किन नहीं था आखिरकार गाउं वालों ने वन विवाग को तेंदुवे के कुवे में गिरने की खबर दी थोड़ी देर में वन विवाग की टीम गाउं में पहुची तेंद्विय को ट्रेंकुलाईजर से बेहोश किया गया फिर वन कर्मियों ने तेंद्विय को स्रक्षित बाहर निकाला तेंद्विय को पिंजरे में बंद किया गया पानी में गिरने, लंबे समय तक संगर्ष और गाउंवालों की भीर से तिंद्वा काफी चिर्चिरा सा हो गया था और पिंजरे के अंदर भी गुर राता रहा आखिरकार वन विभाग की टीम तिंद्वे को रेस्क्यू कर गाउं से ले गई अकसर खाने के तलाश में जंगली जानवर भटक कर रिहाशी इलाकों में आ जाते हैं और अंधेरे में खुले कुएं में गिर जाते हैं इसमें कई जानवरों की मौत भी हो जाती है वन विभाग ने कुओं को ढख कर रखने को कहा है लेकिन लोग अब भी एहतियात नहीं बरत रहे जिससे जानवरों की जान पर बन रही है